बड़े बुजुर्गों द्वारा जरूरी 35 नियम सुनलो नहीं तो पस्ताओगे नमबर एक कभी भी खाली पेट दूद वाली चाय ना पिए ऐसा करना सरीर को बहुत हानी पहुचाती है नमबर दो खाना खाने से ठीक पहले पाने कभी ना पिए कम से कम आधा घंटा पहले पानी पिए इसी तरह खाने के साथ साथ भी पानी नहीं पीना चाहिए खाना खाने के कम से कम आधे घंटे वाद पानी पिए इससे आपकी पाचन सकती हमेशा दुरुस्त रहेगी नमबर 3, हर रोज कम से कम साथ से बारा ग्लास पानी जरूर पीए, इतना पानी पीना स्वस्त रहने के लिए और सरीर की पूर्ति के लिए जरूरी है नमबर चार, पानी कभी भी उपर से ना पिये, पानी हमेशा मूं लगा कर ही पीना चाहिए, और थोड़ा थोड़ा करके ही पीना चाहिए, खड़े-खड़े उपर से पानी पीने के कारण घुटने और किटनी खराब हो जाती है नमबर पाच अगर सुगर हो गिया हो तो रोजाना सुभा के वक्त निहार मुह ताजे आवले का रस एक चम्मश हद मिला कर सेवन करना चाहिए इससे सुगर का मर्ज जाता रहेगा नमबर छे अगर काम करते वक्त अचानक शिर में दर्ध होने लगे तो थोड़ा सा नमक चाट ले इससे सिर्ध दर्ध में आराम मिलेगा नमबर साथ बासी रोटी खाने से दिमाग तेज होता है नमबर आठ अगर आपके हद से जादा बाल जढ़ते हैं तो रोजाना शौफ का सेवन करे इससे जल्दी ही बाल जढ़ना बंध हो जाएंगे नमबर नौ प्याज के रस में नीबू का रस मिला कर पीने से उल्टी याना तुरंत बंध हो जाती है नमबर दस अद्रक और लोंग इलाइची वाली चाय पीने से ठाकावट दूर हो जाती है नमबर इक्यारा प्रति दिन गर्म पानी में नीबू और सहद मिला कर खाली पेट पीने से मोटापा दूर होता है नमबर बारा जिन बच्चों की शारीरिक लंबाई कम होती है या सरीर कमजोर होता है उन्हें प्रति दिन पपीता खिलाना चाहिए नमबर तेरा रोजाना कुछ दिनों तक थोड़ा सा गुड़ खाने से चहरे पर आईवे काले धब्बे और पिंपल्स दूर होने लगते है नमबर चौदा यदि आप रोज खाली पेट सिर्फ एक महीने तक किश्मिस का पानी पीते हैं तो यहाँ आपके खोन को शाफ कर देता है जिसके कारण आपकी तुचा चमकने लगती है और सारी केल मुहां से धीरे धीरे गायब हो जाते है नमबर पंधरा शुवा सुभा बिना पानी पीए पका टमाटर खाना स्वास्त के लिए अच्छा होता है और इससे आपके बिमार होने का खत्रा भी कम हो जाता है नमबर शोला कभी भी खड़े-खड़े खाना ना खाए आयुरुबेद के अनुसार ऐसा करना अपने स्वास्त के साथ खिलवार करने जैसा है नमबर शत्रा सुभा उठने के बाद कम से कम सौ मीटर पैदल जरूर चले ऐसा करने से आप कई रोगों से बचे रह पाएंगी और पूरे दिन आप में एनरजी रहेगी नमबर अठारा सेंधा नमक को सबसे सुध नमक माना जाता है या नेचुरल मिनरल से बरपूर होता है और पाचन क्रिया को बहतर बनाता है नीबू के रस में सेंधा नमक मिला कर पीने से गैस की समश्या दूर हो जाती है और डकार आने लगती है ब्लोटिंग की समश्या से ग्रस्त लोग भी इस नुस्खे को आजमाशकते है नमबर 19 हल्दी के जितने भी फाइदे के बारे में बात कर ली जाए वह कम ही पढ़ जाते है अगर आपके दातों में दर्द रहता है या भी कमजोर हो तो हम आपको एक अचुक नुस्खा बताने जा रहे हैं हल्दी और सिंधा नमक को बारिक पीस ले फिर उसे मिश्रड में सुध सर्षो का तेल मिला ले और इसे अपने दातों को श्वा साम उसी से साफ करे इससे आपके दात मजबूत बनेंगी और दर्द में भी रहत मिलेगी नमबर बीस किचन में काम करते वक्त जल जाना आम बात है कई बार ध्यान ना देने पर गर्म प्रेस के छू देने से भी लोग जल जाते हैं अगर आपके साथ भी कभी ऐसा हो गिया हो और घर में कोई दवा नजर नहीं आ रही है तो बीना देरी की ये उस पर टूर पेष्ट लगा ले इससे तुरंत रहत मिल जाती ही और फफोला भी नहीं पड़ता इसके अलावा कच्छे आलो का रस निकाल कर जले पर लगाने से भी आराम मिल जाता है नमबर 21 कांग दर्द की समश्या से परिशान रहते हैं और इसके लिए आप लगाता ड्रॉप का इस्तिमाल कर रहे हैं तो उससे बंद करके आप याज को पीस कर उसके रस को कपड़ से छान ले फिर उसको गर्म करके चर पाच बूद कान में डाले ऐसा करने से आपका कान का दर्द जल्दी खत्म हो जाएगा डाक्टर को दिखाने की जरुरत भी नहीं पड़ेगी नमबर 22 कपड़ों का पीला पन दूर करना हो तो कपड़े पन नीबू का रस लगा कर कुछ देर छोड़ते दाग दूर हो जाएगा नमबर 20 पुदिनी की चटनी खाने से नीद कम आएगी नमबर 24 अगर जादा वजन बढ़ा हो तो कद्दू का जूस बना कर पीए वजन कम होने लगेगा नमबर 25 अगर आप रात को सोते समय एक किलास पानी और एक लौंग खाकर सोते हैं तो आपको कब्ज, तेजाब और पेट दर्ग नहीं होगा नमबर 26 सलाद का शेवन रोज जाना कर इससे आपका पेट बहार नहीं आएगा नमबर 27 गुडवाली चाई पीने से दिमाग तेज होता है नमबर 28 गुलाब के फुल चेहरे पर मलने से दाग धबे दूर हो जाते हैं नमबर 29 दातों पर नीबू का रस मलने से दात मजबूत और साफ हो जाते हैं नमबर 30 लौकी में फाइबर की मात्रा अच्छी होती है जो पेट की समस्याओं को दूर करके पाचन समस्या को सुधारती भी है लौकी का जूस पीने से इसीडिटी की समस्या दूर होती है नमबर 31 कभी भी एक बार में ज्यादा खाना नहीं खाना चाहिए बलकि कम-कम भोजन दिन में कई बार करना चाहिए ऐसा करने से पाचन मजबूत होता है और पेट भी अच्छे से साफ होता है नमबर 32 आप तुलसी की पत्तियों को पानी में पका कर इसका सेवन करें इससे आपको कुछ ही देर में सिर दर्ज से अराब मिल जाएगा नमबर 33 रोजाना खजूर खाने से हट्डिया मजबूत बनती हैं क्योंकि यह कैल्सियम का अच्छा स्रोथ होता है जो हड्डियों के साथ साथ डातों को भी मजबूत बनाता है नमबर 34 रात को सोने से पहले थोड़ा सा नारियल तेल लेकर चेहरे के दागधबू पल लगाएं यह आपकी स्कीन के लिए काफी फाइदे मंद होगा नमबर 35 तना और ठकावट से खुद को दूर करने का एक अच्छा उपाई हल्दी वाला दूद है अगर आप हर दिन रात को सोने से पहले एक गिलास हल्का गुनगुना हल्दी वाला दूद पीते हैं तो इससे आपको तना और ठकावट में रहत मिलती है तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें और इसी तरीकी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद